हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना गार्डनिंग चैनल जिसका नाम है ग्रो एंड ब्लूम। और इस समय सम, समर्स के प्लांट की हम तैयारी कर रहे हैं। स्प्रिंग सीज़न चल रहा है तो कटिंग से पौधे ग्रो कर रहे हैं। सीड से भी पौधे तैयार करने की कोशिश में हैं हम। तो इसी समय कटिंग से ग्रो करने वाला एक बहुत खूबसूरत सा प्लांट है हमारा, जिसका नाम है Purple Heart. तो ये पौधा जो आप देख रहे हैं, इसका कलर इतना प्यारा है, बहुत सुंदर कलर है और बिल्कुल अगर आप ज़ीरो इन्वेस्टमेंट गार्डनिंग करना चाहते हैं, जिसमें बहुत ज़्यादा खर्चा ना हो, बहुत ज़्यादा प्लांट्स की बहुत केयर ना करनी पड़े, आपके पास समय भी कम है तो आप इतनी केयर नहीं कर पाते हैं, तो उस तरह के प्लांट्स में ये पौधा जो है बेस्ट है, सबसे बेस्ट ऑप्शन है ये। कोई केयर नहीं माँगता है और पौधे की जब आप कटिंग लगा रहे होते हैं उस टाइम भी आपको किसी तरह के रूटिंग हार्मोन या फंजीसाइड की ज़रूरत नहीं है। आप ऐसे ही चार तीन चार इंच की कटिंग लगा देंगे तो ये बड़े आराम से सर्वाइव कर जाती है और बहुत जल्दी जो है ग्रो करती है ये, मतलब बढ़ती बहुत जल्दी है। क्रीपर है ये एक तरह का और बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। तो इसको अगर इस समय आप लगाना चाहते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप इसको कहीं से भी ले आएँ और लगाएँ। इसी की केयर के बारे में हम बात करेंगे। तो ये एक पेरेनियल प्लांट है, वार्षिक पौधा है, बहुवर्षीय पौधा है, आप इसको हमेशा अपने पास रख सकते हैं। बहुत ज़्यादा बुश में अगर ये आपके पास इकट्ठा हो जाता है तो आप इसकी कटिंग्स लगाते रहिए, नए प्लांट तैयार करते रहिए। ज़्यादा पुराना प्लांट हो जाता है तो उसको आप रिमूव कर सकते हैं और बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। और जब गमले की बात करेंगे तो गमला आप इसमें कैसा भी दे सकते हैं, आप प्लास्टिक का भी दे सकते हैं, फाइबर का गमला या फिर अर्देन सीमेंटेड पॉट या ग्रो बैग, आप किसी में भी इसको लगा सकते हैं। बड़े आसानी से आराम से ग्रो हो जाता है। मिट्टी हम इसमें थोड़ी सी वेल ड्रेन्ड पोरस ही लेंगे। वैसे तो ये किसी भी तरह की मिट्टी में चल जाता है, आप इसमें नॉर्मल गार्डन सॉइल में ही लगा देंगे तब भी ये बहुत आसानी से सर्वाइव करता है। लेकिन अगर हो सके तो इसमें थोड़ा सा कॉम्पोस्ट भी मिला देंगे। वैसे तो हम गमले में जो पौधे लगाते हैं तो उसके लिए सॉइल तैयार करते हैं, उसमें कॉम्पोस्ट, रेत और गार्डन सॉइल सब मिला के तैयार करते हैं, तो वो मिट्टी तो उसके लिए बेस्ट ही रहेगी। बार बार फिर केयर की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। बहुत लेस केयर में ग्रो करने वाला ये प्लांट है। तो मिट्टी इसको आप ऐसे ही देंगे जैसे मैंने रेशियो बताया, आप ऐसे दे सकते हैं, या सिर्फ आप गार्डन सॉइल में थोड़ा सा भी अमाउंट अगर कंपोस्ट का मिला देंगे तो भी ठीक रहेगा। उसके बाद अगर धूप की बात करेंगे तो धूप इस पौधे को पूरे दिन की चाहिए। जितनी ज़्यादा धूप मिलती है इसको, इधर हमारा नॉर्दर्न इंडिया में हम रहते हैं तो यहाँ का क्लाइमेट इतना ज़्यादा गर्म नहीं होता है, तो आप इसको फुल सनलाइट में कहीं ओपन में रख सकते हैं। चाहे आप टेरेस पे रखते हैं या लैंड एरिया में रखते हैं, कहीं नीचे अगर आपकी आपने गार्डन बना रखा है कहीं भी रखें, पूरे दिन की धूप लगती है तो भी ये पौधा ख़राब नहीं होता है। हाँ, बहुत ज़्यादा जिधर गर्मी रहती है, बहुत ज़्यादा क्लाइमेट गर्म है, तो आप इसको थोड़ा सा पार्शियल एरिया में कहीं रख सकते हैं जहाँ थोड़ी धूप थोड़ी छाया रहती हो पूरे दिन में। लेकिन हमारे यहाँ तो ऐसी समस्या नहीं होती है, इतना ज़्यादा टेम्परेचर नहीं जाता गर्मियों में भी जितनी गर्मी हो।
तो आप इसको रख सकते हैं। मतलब 40 डिग्री का टेम्परेचर इसको बहुत आराम से ये झेल सकता है और इसको कोई नुकसान नहीं पहुँचता। बल्कि अगर इसको अच्छी धूप मिलती है चार से छः घंटे की तो इसकी जो पत्तियों जो पत्तियों का कलर जो है ये आ, मतलब इतना खिला खिला सा वाइब्रेंट सा जो है ये धूप की वजह से और ज़्यादा खिला सा रहता है और सुंदर लगता है ये पौधा। अभी जैसे इसमें अगर आपको ये मिट्टी के बारिश हुई है बहुत ज़्यादा तो मिट्टी के ये पैचेस दिख रहे होंगे तो आप इसके लिए इसके ऊपर अगर जब जिस दिन देखें कि धूप बहुत ज़्यादा है तो इसकी पत्तियों को वॉश कर दें। पत्तियों के ऊपर से पानी डालेंगे तो इसकी जो पत्तियाँ हैं इन पर की धूल जो है वो हट जाएगी और उसके बाद में इसका जो रंग निखर के आता है वो बिल्कुल देखने लायक होता है। बहुत सुंदर लगता है, पर्पल कलर बड़ा प्यारा सा। तो ये खूबसूरती के दृष्टिकोण से बहुत सुंदर है ये पौधा। फ्लावर भी आता है, पर फ्लावर से ज़्यादा इसका फोलिएज ही प्यारा लगता है। उसके बाद में फर्टिलाइज़र की अगर बात करेंगे तो फर्टिलाइज़र इसको नीड नहीं होती, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया, अपना नॉर्मल सी मिट्टी में अगर आप इसको लगा देंगे तो भी ये कोई शिकायत नहीं करेगा, बड़े आराम से ग्रो होता रहेगा। कलर भी इसका ऐसे ही रहता है, फ्लावरिंग भी होती है और जो ग्रोथ है इसकी वो बहुत फास्ट है। चूँकि एक ये क्रीपर है तो आप इसको अगर ऐसे लगाते हैं, जैसे किसी गमले में अगर आपने बड़ा पौधा लगाया हुआ है एरिका वगैरह तो उसमें आप इसको नीचे नीचे इसको भी लगा देंगे तो भी ये बहुत सुंदर लगता है और बहुत अच्छे से ग्रो करता है। लेकिन फिर भी जब हम गार्डन अपना बनाते हैं मतलब गमले में अगर पौधे लगा रहे होते हैं तो उस समय हम फ़ीड तो कराते हैं, पौधों को थोड़ा सा मेंटेनेंस तो रखना पड़ता है। तो बहुत ज़रूरी नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप देते हैं तो चार से छः हफ़्ते में आप इसमें कोई नॉर्मल सा बहुत हल्के थोड़े अमाउंट में आप इसको खाद दे देंगे तो उतना इसके लिए पर्याप्त होगा। तब भी ये बहुत अच्छे से चलता रहेगा, बहुत आराम से ग्रो होता रहेगा। किसी बीमारी या पेस्ट अटैक इस पे होते मैंने नहीं देखा है। फिर भी अगर आप इसको कभी कभी इस पे जो पाउडरी मिल्ड्यू कह सकते हैं या एफिड्स का अटैक अगर हो जाता है तो आप इस पर साबुन का जो हैंड वॉश आता है, उसको पानी में घोल के या शैम्पू को पानी में घोल के उसका आप स्प्रे कर देंगे इसके ऊपर, या नीम ऑयल का स्प्रे तो हम करते ही रहते हैं अपने पौधों पे। तो उस समय अगर बाकी पौधों के साथ साथ इस पर भी नीम ऑयल का स्प्रे कर देंगे तो ये किसी भी तरह की समस्या से मुक्त रहेगा और ये पौधा ऐसे ही हेल्दी बना रहेगा आपका। ओवर वाटरिंग से थोड़ा बचना चाहिए क्योंकि इसकी भी जो ये क्रीपर है, इसकी जो ब्रांचेज हैं, ये नीचे लगी रहती हैं और इसको बहुत ज़्यादा गीली मिट्टी, सौगी मिट्टी पसंद नहीं है। तो आप इसमें वाटरिंग का थोड़ा ध्यान रखेंगे, पानी बहुत ज़्यादा ना भरें मिट्टी मॉइस्ट रहे लेकिन बहुत ज़्यादा गीली ना रहे, पानी बहुत भरा ना रहे। तो ऐसे में इसमें फंगस वगैरह की संभावना हो जाती है अगर पानी बहुत ज़्यादा भरा रहेगा तो। तो पानी का ध्यान रखें, ओवर वाटरिंग बिल्कुल नहीं करेंगे। मिट्टी मॉइस्ट हो और जब देख लें सूख जाए तभी नेक्स्ट टाइम अगला वाटरिंग जो करेंगे आप, मिट्टी को सूखने के बाद ही करेंगे। कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। जैसे ये वाला जो मदर प्लांट है, इससे मैंने अभी फिफ्टीन डेज़ पहले मैंने ये लगाया था, दो तीन छोटी छोटी कटिंग्स, और ये बहुत आसानी से बहुत अच्छे से ग्रो करा है इसने, देखें पूरा पॉट भर लिया है इसने। तो इस तरह आप भी इसकी, जैसे अगर लाते हैं तो तीन चार इंच की कटिंग्स आप कई सारी ब्रांचेज आप लगा दें तो ये पूरे गमले में एक महीने के अंदर ये पूरा गमला भर लेगा और बहुत आसानी से आपको जो गमला होगा उसमें ये ग्रो कर जाएगा। तो इसको आप बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो ये इसकी सारी केयर टिप्स रही हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।